तो दोस्तो आज हम अन्बॉक्सिंग करने वाले हैं बोट वाच फ्लैश की जी हाँ दोस्तो इसको अमने कल अमाजॉन की सेल से 2499 में मंगवाया था और जैसा आप इदर बॉक्स पे देख सकते हैं इसके कुछ फीचर बताया है और मैंने इसको रेड कलर में मंगवाया और यह अमजॉन की फर्स सेल में हमने इस वाच को खरीद है सिर्फ आपके लिए अपने पैसो से दोस्तो तो अगर आपने अभी तक इ वीडियो में बताया था वो वीडियो अगर आपने नहीं देखे तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं उस पे आपने काफी प्यार दिया है दोस्तो जैसा आप इदर देख सकते हैं इदर आपको बोट का एक स्ट्राप दिख जाएगा और उसकी वाच का डायल भ इसकी बिल्ड कॉलिटी की बहुत चाहिए जैसा आप इदर देख सकते हैं पूरी मेटालिक बिल्ड कॉलिटी में है अभी हम थोड़ी देर में इसको डिसकस करेंगे डिटेल में सबसे पहले हम इसके बॉक्स की कंटेंट्स देख लेता है कि इसमें क्या-क्या मिला है तो द दोस्तों मैगनेटिक अट्राक्शन से बिल्कुली चार्ज हो जाएगा आपकी वाच और यह 2-pin कनेक्टर है और जैसा आप इदर देख सकते हैं बोट ने इदर अपना इक स्टिकर दिया जिसका बोट हेड नाम लिखा है और इस पर आपको एक यूजर मैनुएल और काफी स कैसे आपको 1-2-all steps कैसे आपको वाच को कनेक्ट करने अपनी आप से कैसे आपको एक-एक फीचर को अक्टिवेट करना है और सारी चीज़ हम बिल्कुल 1-2-all detail में, डिसकस करेंगे दोस्तों तो जैसा आप इदर देख सकते हैं दोस्तों यह boat watch flash है जिसका circular डायर मिला है इस को दबा के watch को on कर दिया है दोस्तों इदर right में आपको सारे sports mode दिख जाएंगे जो 10 sports mode है इसको हम बाद में discuss करेंगे और ऊपर आपको flash light और बाकी features मिल जाएंगे और left में आपको messages और notification मिल जाएंगे और नीचे आपको blood monitor, heart rate monitor और बाकी sleep tracking मिल जाएगा इसको भी और weather report भी मिलेगी दोस्तों music control भी मिल जाएगा और camera control भी मिल जाएगा तो दोस्तों जल्दी से आगे features में आपको discuss करके दिखाएंगे तो जैसा मैंने आपको बताएंगे इदर right में आ बताएंगे और इदर नीचे आपको इदर reset watch face तो इदर आपको 6 watch faces मिल जाएंगे जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था लेकिन ऐसा हो सकता है आगे जाके बोट और update दे और और faces आपको देखने को मिल जाएं तो यह मैंने अभी ए face set कर लिया और इदर right में तो टोटल 10 sports mode है जिसको मैंने अपनी पिछली वीडियो में पूरी detail में बताया था अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखी तो जाके आप देख सकते हैं इदर सारे वो mode है जितने भी मैंने उस वीडियो में बताया थे और इदर वो breathing का भी mode है जिसमें आपको calculated meditation बता है two-pin magnetic charger है जो नीचे की side है और ऊपर आपको sensors दिख जाएंगे जो आपकी heart rate monitor करेंगे और दोस्तों आगे हमने जैसी power button दबाया है सारे sports mode आपको दिख जाते हैं अब मैं आपको एक एक करके सारी features और sports mode दिखाऊंगा पूरी detail में तो सबसे पहले नीचे आपको heart rate tracker दिख जाएगा और पीछे जैसा आप देख सकते हैं जो sensor वो activate हो गया और दोस्तों यह आपका 24-7 tracking कर सकता है तो अब मैं आपको बाकी के features भी दिखा देता हूं सबसे पहले मैंने इसको watch को पहन के आपको पूरा features detail में दिखाता हूं तो heart rate tracker मैंने on कर दिया और पहने हुए यह मे पर आपको steps दिख जाएंगे कितने steps चले और इदर आपको face दिख जाएगा अभी messages नहीं है दोस्तों मेरे phone में इदर आप देख सकते हैं इदर आपको sleep होता हूँ दिख जाएगा इदर आप flash on कर सकते हैं अब अपनी watch को flash बना सकते हैं जिससे काफी bright watch हो जाती है और इसकी sports mode है यह भी आपको सारा वैसे ही दिख जाएगा सारे steps वगेरा और नीचे आपको cycling का भी mode दिख जाएगा cycling में भी आपको सारे वैसी features दिख जाएंगे और उसके बाद आपको climb का sports mode दिखेगा उसमें भी सारे features similar है तो उसको आप use करके दोस्तों समझ भाएंगे अभी मैं आपको सारे features दिखा रहा हूँ योगा feature है दोस्तों इदर इदर भी आपको kilo calorie वगेरा सब features दिख जाएंगे basketball mode है इदर नीचे आके जैसा कि आप इदर देख सकता है सारे steps और kilo calorie वगेरा BPM सब चेक करता है आपका तो दोस्तों इस सारे sports mode almost similar ही होते है वैसे तो इसमें आप आपको कोई बहुत ज्यादा amazing चीज नहीं लगेगी क्योंकि सब कुछ similar ही होता है लेकिन एक fitness tracker में हर चीज होनी चाहिए और ये all-in-one watch है और इदर skipping mode swimming mode सब आपको detail में दिख जाएंगे तो मैं आपको अभी सिर्फ दिखा रहा हूँ इसको use कैसे करना अगर उस पर भी सकते हैं तो दोस्तों ये सारे modes का timing वगेरा subset करके अपने हिसाब से पूरा adjust करके use कर सकते हैं और जैसे आप इदर देख सकते हैं ये breathing मैंने fast low medium अलग-अलग mode है तो मैं आप इसको slow पे सेट करके start कर देता हूँ तो इदर timing start हो जाती है और इसके बाद ये आपको पूरा detail मे level controller मिल जाएगा जिससे आपको sensor के through ये check करके बता देगा कि आपकी body में blood oxygen level कितना है तो इदर आप 98% जैसा देख सकते हैं और stop watch का feature भी मिल जाए जो कि दोस्तों काफी helpful रहता है इदर आप start or pause कर सकते हैं और उसके बाद आपको find phone का feature भी मिल जाएगा जैसे by chance आपका अग किसी को भी आप set कर सकते हैं और दोस्तों और भी कुछ features है reset power of QR code जिससे आप app download करेंगे वो भी हम अभी user guide में पूरा detail में discuss करेंगे तो इसमें मैं सबसे अच्छे से पूरा आपको detail में बताऊंगा कि board watch flash को use करने के लिए आपको क्या क्या करना है तो सबसे पहले दोस्तों आपको जैसी box से निकालेंगे आपको watch को charge करना है वही magnetic charger को इन दो pins में connect करके और इस जैसी pin से आप connect करेंगे आपकी watch use करने के लिए ready हो जाएगी के बाद दोस्तों अगर आपको watch को on करना है तो आपको power button को long press करना पड़ेगा 3-5 second के लिए जो right side में आपको देखेगा औ watch on हो जाएगी और watch के on होती ही दोस्तों सबसे पहला काम आपको करना चाहिए boat variables app से connect करने का दोस्तों मेरी पिछली वीडियो में काफी लोगों ने पूछा है कि इसकी app का क्या नाम है तो इसमें आप देख सकते है boat variables app को आपको download करना है और आपने अपने सारे features को setup करना है जैसे की call, logs, सब चीज़ों को आपको conditions को yes या no करके connect कर लेना है उसके बाद दोस्तों आपको अपने data को synchronize करना है अपनी watch के data को phone की app से synchronize करना है यानि कि आपको app notification को on करना है या फिर आप जो भी features use करना चाहते है आप उसको connect कर सकते है जैसे की find device, automatic heart rate आप connection करना चाहते या फिर waking gestures जो की sleep tracking में काफी जादा help करता है तो यह सारे features को आप connect कर सकते है अपनी phone की app से जैसा आप इदर देख सकते है dnd और जैसे आप sedentary और hydration के भी setup कर सकते है और features आप set कर सकते है और alarms को भी आप set कर सकते है और आप watch faces को भी अपनी phone की app से adjust कर सकते है और दूस्तों जाने के लिए आपको swipe करना है left side पर आने कि आपको right side पर जाना है और main menu में जैसा मैंने आपको पहले अभी दिखाया था सारे modes आपको दिख जाएंगे sports mode दिख जाएंगे जो की 10 है total और उसके अलावा भी आपको सारे features जितने भी आपको right side में दिख जाएंगे जिसके लि left swipe करना पड़ेगा और इदर आपको shutter दिख जाएगा जैसा मैंने आपको बताया ही था कि आपको camera से अगर photo कीचनी अपने phone की तो आप इस shutter को क्लिक करके भी खीच सकते हैं और stopwatch का भी access कर सकते हैं जो कि आप सिंगल प्रेस में आप stopwatch को on या off कर सकते हैं और find my device का भी feature है जैसा कि आप इदर देख सकते है by chance कभी आपका phone गुम जाता है तो इसको दबाती है आपका phone vibrate होने लग जाएगा और उससे sound भी आने लग जाईगी और जैसा आप इदर देख सकते है screen card sleep time set करने के लिए आपको screen sleep option पे जाना है और उसके बाद आपको time set करना है और watch faces जैस कई बार lag आने लग जाता है थोड़ा watch में या फिर थोड़ी वो आप settings को changes करना जाता है तो उसको भी आप reset कर सकते हैं और left side पर दोस्तो notification का बार है जिसको आप swipe right करके use कर सकते हैं उपर swipe करेंगे तो जैसा आप इदर देख सकते है do not disturb mode है और इससे आपकी watch में कोई भी notification अगरे नहीं आएगा right में brightness का adjust कर सकते हैं इस पर क्लिक करके कम ज्यादा कर सकते है फ्लैश बना सकते है अपनी watch को जैसा मैं अभी वीडियो में दिखाया ही था उसके बाद दोस्तो messages को भी आप इदर से खोल सकते है notifications के through जो कि आपके phone में होगे और इदर आप नीचे करके जोगी काफी अच्छी बात है और power off अगर आपको अपनी watch को करना है वापस आपको राइट में जाके power off बले बटन को दबाके power off करना पड़ेगा दोस्तों यह थी मेरी वीडियो boat watch flash की unboxing और सारी detailed user guide तो इसमें मैंने आपको सारी one to all details बताइए दोस्तों इस watch को हम अप भी आपके doubts हो आप नीचे comment section में पूछ सकते हैं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा share करें अपने दोस्तों के साथ थैंक यू